दोस्तों, एक कहावत है ना, समय के साथ जो नहीं बदलेगा वो खुद ही बदल जाएगा, खुद ही दुनिया से उड़ जाएगा, उसका टाइम ख़राब आ जाएगा, है कि नहीं दोस्तों? आप देखिए, पहले ट्रेडिंग कैसे हो रहा था, पेपर ट्रेडिंग हो रहा था, तब के टाइम पे डिजिटल नहीं था, अब के टाइम पे डिजिटल हो चुका है सबके सब। अब वो पेपर ट्रेडिंग का ज़माना जा चुका है, अभी के टाइम पे डिजिटली सब कुछ चीज़ें डिजिटली हो चुका है। आपको आज के दिन पे पावर ग्रिड से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। अगर आपके पास ये स्टॉक है तो बिल्कुल इस इस वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखते रहें, और अगर आपके पास नहीं है फिर भी आप देखें, बहुत कुछ चीज़ें आपको सीखने को इस वीडियो में देखने को मिलेंगे, बहुत कुछ जानने को मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ये चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में बेल का आइकन प्रेस करके ऑल का ऑप्शन जरूर हिट कर लेना, ताकि आपको रेगुलर बेसिस में इस चैनल पर बनने वाले हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता है। और अगर स्टॉक आपके पास है तो comment में आप लिख कर बता सकते हैं, और इस स्टॉक को लेकर आपका क्या ओपिनियन है तो वो भी comment में आप मेंशन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। देखिए हम कहाँ पर थे दोस्तों, अभी के टाइम पे क्या है, सब कुछ चीज़ें डिजिटलाइजेशन हो चुका है। पहले दोस्तों पेपर वर्किंग हो रहा था और तब के टाइम पे इन्वेस्टर जो थे वो लॉन्ग टर्म के लिए होराइजन लेके चलते थे, लेकिन अब के टाइम पे डिजिटली जैसा हुआ इंटर आ, आ चुका है, उसके साथ ही साथ स्विंग ट्रेड आ चुका है। ज़माने के साथ आपको भी बदलना होगा दोस्तों। आप इंटरडे के लिए अगर जाओगे तो इंटरडे में जितना ज़्यादा प्रॉफिट होता है उससे कहीं ज़्यादा लॉस होता है। लेकिन अब के टाइम पे कैसा प्रॉफिट आपको होगा स्विंग ट्रेड में। स्विंग ट्रेड क्या है दोस्तों, नीचे के लेवल पर खरीदो और आपको जब अच्छा खासा प्रॉफिट होगा तब आप आ, आगे आपको बेचना होगा। इंडिकेटर भी देखना होगा कहाँ पर स्टॉक के अंदर रेजिस्टेंस और सपोर्ट देखने को मिलता है, वहाँ पर आपको स्ट्रैटेजी अपनानी होगी। तो इस तरीके से बहुत ही सारे लोग काम कर रहे हैं, बहुत सारे अच्छे से पैसे भी कमा रहे हैं। और आपको पता है दोस्तों, अच्छे ट्रेडर जो है ना, घिसे पिटे शेयर के अंदर भी अच्छा खासा प्रॉफिट कमा लेते हैं, लेकिन जो ख़राब ट्रेडर जो अच्छे से इन्वेस्टिंग और अच्छे से ट्रेडिंग करना नहीं आता है उनको अच्छे अच्छे शेयर भी इनको लॉस दे देते हैं। जैसे कि रिलायंस के अंदर भी बहुत सारे इन्वेस्टर है, बहुत सारे ट्रेडर है जो कि लाखों करोड़ों का नुकसान करके बैठे हैं। लेकिन अच्छे ट्रेडर जो होते हैं वो येस बैंक के अंदर भी अच्छा खासा पैसा कमा लेते हैं। तो आपको स्मार्ट बनना होगा दोस्तों, टाइम के साथ साथ आपको अपनी साइकोलॉजी और अपनी माइंड और सब कुछ चीज़ें आपको बदलना होगा दोस्तों। देखिए power grid share जो है ना, एक साल के अंदर फिफ्टी परसेंट का रिटर्न बना के दिया है। Fifty percent not bad, fifty percent bad है क्या दोस्तों? अभी तक आपने एक साल के अंदर कभी फिफ्टी परसेंट कमाया है और कमाए होंगे एक दो परसेंट होंगे। आप खुद से पूछिए, फिफ्टी परसेंट कभी कमाए हैं एक साल के अंदर? अगर एक लाख का इन्वेस्टमेंट होता तो एक साल के अंदर आप फिफ्टी थाउजेंड कमाते। क्या आप कमाए हैं? नहीं, आप यहाँ पे लॉस किए होंगे, है कि नहीं? खुद से पूछिए, मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहे तो comment में आप लिख सकते हैं, कोई शर्म की बात नहीं है दोस्तों। आप आगे आप सीखेंगे तो आप प्रॉफिट कमाओगे। देखिए ये स्टॉक ने पिछले एक महीने के अंदर टू परसेंट का रिटर्न बना के दिया है।
लेकिन छः महीने में आप देखोगे दोस्तों सिर्फ और सिर्फ फाइव परसेंट का रिटर्न बना के दिया है। जहाँ पे स्टॉक ने रैली बनाया था उनको लॉस हो रहा है, यहाँ से खरीदने वाले इन्वेस्टर को लॉस हो रहा है। तो इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ, जहाँ पर आपको रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है तो स्ट्रिक्टली उस स्टॉक को आप अवॉइड करें, आप वॉच लिस्ट से हटा दीजिए। आपका जो इन्वेस्टमेंट है ना, आपके पोर्टफोलियो में जितना भी बैलेंस है ना, आपके चाहे वो कोई भी ब्रोकर हो, उनके प्लेटफॉर्म में जितने में जितने भी अमाउंट है ना, आप ट्रांसफ़र कर लीजिए अपने बैंक अकाउंट पर। और आपके अगर आपके डिमांड अकाउंट पर पैसा होगा तो ऐसे वैसे ऊटपटांग चीज़ें आपको करने को मन होगा, है कि नहीं दोस्तों? आप क्या कीजिए, सबसे पहले आपके पास जो पैसा है ना, सबसे पहले आप डिमांड अकाउंट से अपने सेविंग अकाउंट पर ट्रांसफ़र कर लीजिए। आप मौका ढूंढिए कब ऐसा पैटर्न देखने को मिले, फिर उसके बाद आपने डिमांड अकाउंट पर क्रेडिट कर लीजिए, फिर उसके बाद इन्वेस्टमेंट कर लीजिए। देखिए स्टॉक ने यहाँ से यहाँ तक जो रैली बनाया था पिछले छः महीने में कितना रिटर्न बना के दिया था, टेन परसेंट से भी ज़्यादा का रिटर्न बना के दिया था। देखिए ट्वेल्व परसेंट का रिटर्न बना के दिया था। फिर वहाँ से स्टॉक नीचे धड़ांग से गिरा, फिर उसके बाद यहाँ पर भी ट्वेल्व परसेंट से भी ज़्यादा का तेज़ी देखने को मिला। देखिए सिक्सटीन परसेंट का यहाँ पर तेज़ी देखने को मिला। कितना हो गया तो ट्वेंटी फाइव पकड़ कर चलिए, एक महीने पिछले छः महीने में स्टॉक ने ट्वेंटी फाइव परसेंट और यहाँ पे लगभग फाइव परसेंट और यहाँ पर लगभग फाइव परसेंट, तो कुल मिलाकर तो कुल मिलाकर कितना हो गया, थर्टी फाइव परसेंट का स्टॉक ने रिटर्न बना के दिया है पिछले छः महीने के अंदर। और बात कर लेते हैं पिछले एक साल की, तो एक साल में स्टॉक ने कितना रिटर्न बना के दिया है। यहाँ पर सबसे पहले हो गया दोस्तों, यहाँ पर जो छोटा छोटा डिप्स है ना उनको जाने दीजिए। यहाँ पर अगर कैलकुलेट करोगे वो फिफ्टी परसेंट भी पार कर जाएगा। यहाँ पे जो तेज़ी हुआ था लगभग ट्वेंटी परसेंट के आसपास, फिर यहाँ पर ट्वेल्व परसेंट के आसपास, फिर यहाँ पर टेन परसेंट के आसपास, फिर यहाँ पे सिक्स परसेंट के आसपास। कुल मिलाकर कितना हो गया दोस्तों, फोर्टी एट परसेंट है कि नहीं, फिफ्टी परसेंट हो गया। और साथ में स्टॉक ने डिविडेंड भी देता है सिक्स परसेंट के आसपास। हर साल ये कंपनी डिविडेंड प्रोवाइड कर रहा है, वो भी आपको मिलता है। लेकिन अगर आप देखोगे एक साल में स्टॉक ने सिर्फ और सिर्फ थ्री परसेंट का रिटर्न बना के दिया है। लेकिन प्रॉफिट किसको हुआ है, यहाँ पर जो खरीदा था, यहाँ पर जो खरीदा था, और यहाँ पर और यहाँ पर। तो ये सारे स्ट्रैटेजी आपको अपनानी चाहिए अभी के टाइम पे। टाइम के साथ अगर आप नहीं बदलोगे तो आप खुद इस दुनिया से उठ जाओगे दोस्तों, आप बर्बाद हो जाओगे और स्टॉक मार्केट को आपको गालियाँ देंगे। आपको प्रॉफिट नहीं हो रहा है तो आप स्टॉक मार्केट का गलती नहीं है, आपका ही गलती है। स्टॉक मार्केट आपको बहुत ही सारे अपॉर्चुनिटी दे रहा है, यहाँ पर दिया था, यहाँ पर दिया था और यहाँ पर दिया था और यहाँ पर भी दिया था। लेकिन तब तक अगर स्टॉक यहाँ पे आ चुका होगा ना, आप घबराओगे, खरीदने के लिए घबराओगे। देखिए एक साल के अंदर स्टॉक ने इसी लाइन को काटा है क्या, इसी लाइन को कभी भी नहीं काटा है। यहाँ से स्टॉक ने रिवर्सल लिया है, कितनी बार लिया है आपके आंखों के सामने है। अगर ऐसे मौके को आप छोड़ोगे तो आपको प्रॉफिट होगा क्या? नहीं होगा। ऐसे मौके अंदर, ऐसे मौके के अंदर आपको हिम्मत दिखाना चाहिए। आपका लॉस नहीं होगा, ठीक है ना, आपका लॉस नहीं होगा बल्कि आपका प्रॉफिट होगा। जो गिरावट में खरीदते हैं वही होते हैं सिकंदर। डर के आगे जीत है दोस्तों, अगर आप डरोगे तो आप मरोगे। यहाँ पे देखिए स्टॉक ने कितनी अच्छा रिटर्न बना के दिया है, कितना अच्छा रिटर्न बना के दिया है। ऑल टाइम पे आप देखोगे स्टॉक ने सिर्फ और सिर्फ 193% का रिटर्न दिया है। लेकिन यहाँ पे जो गिरावट होता है ना और यहाँ पर जो गिरावट होता है, ये सारे गिरावट के अंदर जो लोग खरीदते हैं उनको ही प्रॉफिट होता है दोस्तों। ऐसे सारे बहुत सारे अपॉर्चुनिटी होता है स्टॉक मार्केट में, हर एक स्टॉक के अंदर। और आप सही स्ट्रैटेजी के साथ काम करोगे तभी जाकर आपको प्रॉफिट होगा। power grid share आप रिक कर रख लीजिए, अभी भी स्टॉक के अंदर तेज़ी बरकरार है। अगर आप स्विंग ट्रेड के लिए अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हो तो आप अभी भी स्टॉक के ऊपर फोकस रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो तेज़ी शुरू हुआ है ना तो कहीं ना कहीं इसी लेवल तक जाकर थमेगा। अगर यहाँ से ब्रेकआउट ले लेता है ना, फिर उसके बाद और एक नया रैली देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल में दोस्तों बहुत ही अच्छा स्टॉक है और ऐसे स्टॉक के अंदर कैसी स्ट्रैटेजी अपनानी चाहिए वो आपको बता चुके हैं, है कि नहीं। तो हर एक स्टॉक में दोस्तों अपॉर्चुनिटी आता है, हर एक स्टॉक के अंदर अपॉर्चुनिटी रहता है। जब स्टॉक नीचे गिरता है तो वहाँ पर आपको ख़रीदना है और जब स्टॉक के अंदर रैली होगा फिर आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है। यहाँ पर आपको हमेशा आपको बता देता हूँ दोस्तों, जहाँ पर आपको रेजिस्टेंस लेवल दिखे ना तो वहाँ पर आप कॉन्शियस हो जाइए, वहाँ पर आप डरे ना कि इसी लेवल के ऊपर आपको डरना नहीं है, आपको हिम्मत दिखाना है। खुशी खुशी स्टॉक के अंदर आप इन्वेस्टमेंट करें, फिर उसके बाद डरना कब है इसी लेवल के ऊपर, और आपको प्रॉफिट बुकिंग कब करना है इसी लेवल के ऊपर। यहाँ पर भी आपको अवॉइड करना है फ्रेश बुक, फ्रेश इन्वेस्टमेंट के लिए आपको फ्रेश इन्वेस्टमेंट इसी लेवल के ऊपर करना है, तभी जाकर आपको प्रॉफिट होगा। फिर आप स्टॉक मार्केट में अच्छे से पैसा कमाओगे। तो अब ये स्ट्रैटेजी ऐसे स्टॉक के अंदर इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपको प्रॉफिट होगा कि नहीं आप खुद आकर हमें comment में लिख सकते हैं। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।